गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः। गुरु साक्षात् परब्रह्मा। तस्मै श्रीगुरवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरणं सर्वलोकैकनाथम्। अतुलितबलधामं हेमशैलाभदेहं धनुजवनकृशानुं ज्ञानिनामाग्रगण्यम् सकलगुणनिधानं वानराणामधीशं रघुपतिप्रियभक्तं वातजातं नमामि। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वा नरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। बोलिए मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र भगवान की जय। बड़े ही सौभाग्य का दिवस है और बहुत ही आनंद का समय है।
आज कुछ कथित लोगों का ऐसा विचार है कि राम मंदिर बनने का मुहूर्त ही सही नहीं। कुछ लोगों का ऐसा कहना है। सबसे पहली बात, अयोध्या के लिए, राम मंदिर के लिए कोई मुहूर्त की आवश्यकता नहीं, कोई दिन की आवश्यकता नहीं, कोई समय की आवश्यकता नहीं, क्योंकि अयोध्यावासी तो स्वतः कहते हैं हमारे लिए वही दिन शुभ होगा, वही समय सही होगा, वही घड़ी सही होगी कि जिस समय राम हो ही जुबराज, कि जिस दिन, जिस घड़ी, जिस क्षण, जिस समय मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी युवराज हो जाएं, हमारे लिए वही घड़ी, वही दिन, वही समय सही है। अब यदि कह दें कि राम जी का जन्म हुआ, शुभ मुहूर्त नहीं था, कह दें नवमी तिथि थी, नवमी तिथि चौथ चतुर्दश नवमी रिक्ता, तो चतुर्थी नवमी चतुर्दशी रिक्ता तिथि है। कहते रिक्ता तिथि थी तो शुभ जन्म समय नहीं था। अरे भाई, कब शुभ होता है? वही समय शुभ होता है कि तदेव लग्नम सुदिनम तदेव ताराबलं चंद्रबलं तदेव विद्याबलं दैवबलं तदेव लक्ष्मीपते ते घ्रियुगं स्मरामि। तदेव लग्नम, तत् एव लग्नम, वह ही लग्न, सुदिनम तदेव, और वह ही सुंदर दिन।
ताराबलम, वही ताराबल। चंद्रबलम, वही चंद्रबल। विद्याबलम, वही विद्याबल। दैव बलम वही दैव बल कौन सा? लक्ष्मी पते ते गृयुगम स्मरामि। जिस समय लक्ष्मीपति भगवान विष्णु, जो कि संसार में संसार की मर्यादा को स्थित रखने के लिए, वैसे तो वे जो राम जी हैं, जो रमनते योगिनो यस्मिन सा इति रामा, जो कि योगियों के हृदय में रमण करते रहते हैं और योगियों के हृदय में ही नहीं सभी प्राणियों के हृदय में रमण करते हैं, तो वही राम जब दशरथ और कौशल्या जी के यहाँ प्रकट होते हैं तो ये कैसे प्रकट होते हैं? क्योंकि राम तो वही हैं, ये संसार की मर्यादा की स्थिति की रक्षा के लिए कि संसार की मर्यादा ना बिगड़े, नहीं तो वे तो राम कहीं से भी प्रकट हो सकते हैं, जो कि खंभा से प्रकट हो सकते हैं, लकड़ी के खंभा से प्रकट हो सकते हैं, तो क्या उनको प्रकट होने में कोई देरी है? अरे उनको यदि हम ये कहें कि राम जी का अवतार रावण को नष्ट करने के लिए हुआ था, तो यदि रावण को नष्ट करने के लिए ही हुआ था तो रावण को तो वे किसी भी प्रकार से नष्ट कर सकते थे। उनके पास एक नहीं अनेक उपाय हैं, लेकिन वे तो भक्तों को कर, भक्तों के कल्याण करने के लिए इस धरातल पर और साथ साथ में मनु शतरूपा को जो वरदान दिए थे उस वरदान की पूर्ति के लिए दशरथ और कौशल्या से अवतार लिए हैं। अवतार का मतलब ही होता है कि जो कि उतरते हुए आए, उतरते हुए चले आए। तो ये जो भाद्र का, अब ये जैसे राम मंदिर का ही है, तो यहाँ तक है अपने संपूर्ण भारतवासी और यहाँ तक है संपूर्ण विश्व, इसमें कुछ का नहीं कहा जा सकता। कुछ समुदाय विशेष ऐसे हो सकते हैं कि जिनको राम मंदिर बनने से प्रसन्नता न हो। लेकिन हम फिर भी कहते हैं कि अंदर से वे भी प्रसन्न हैं, क्योंकि राम जी एक ऐसे थे कि बैरी जिनकी करही प्रशंसा, कि जिनके भगवान श्री कृष्ण के बैरी, भगवान श्री राम के बैरी भी उनकी प्रशंसा करते थे। ऐसे ही ये अभी भी कि बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं जो कि वैसे तो खुला में भले विरोध करते हैं, लेकिन जब उनके अंतरात्मा से पूछिए तो वे भी कहते हैं कि नहीं, राम मंदिर तो बनना ही चाहिए। और आज अब दूर नहीं रहा, जिस घड़ी का वर्षों वर्षों से इंतजार था कि जैसे जब रामचंद्र जी चौदह वर्ष के लिए वनवास चले गए थे, अब अयोध्यावासी एक एक क्षण को गिनते थे कि आज एक दिन हो गया, आज दो दिन हो गए, अरे अब एक महीना हो गया, अब एक साल हो गया। तो एक एक क्षण, एक एक क्षण गिनते थे। यहाँ तक है कि देखिए भरत जी तो स्पष्ट कहते हैं, बराबर गिनते ही रहे एक एक क्षण कि समय बीत गया। रहे हुए एक दिन अवधि अधारा, कि कितना दिन शेष बचा है? अवधि का मात्र एक दिन शेष बचा है। और अभी तक मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी अभी तक नहीं आए। लेकिन साथ में कहते क्या हैं? बीते अवधि रहे जो प्राणा। यदि अवधि बीत गई और अवधि के बीतने के बाद भी इस शरीर में यदि प्राण रहते हैं तो इस शरीर मेरा फिर प्राण रखने के लायक नहीं है। विचार कर रहे हैं कि यदि अवधि बीतती हुई और वे नहीं आए तो मैं तुरंत ही अपने प्राणों को त्याग दूँगा। भरत जी का प्रण है, यदि अवधि बीत गई और मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी नहीं आए तो मैं अपने प्राणों को त्याग दूँगा।
इसीलिए तो हनुमान जी को तुरंत जल्दी भेजे हैं कि हनुमान जी जल्दी जाओ, भैया भरत को संदेश दो कि जाओ बताओ कि सीता सहित अनुज प्रभु आवत, कि सीता के सहित और साथ साथ में अनुज लक्ष्मण जी के सहित प्रभु मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी का आगमन हो रहा है। क्योंकि इससे यह साबित होता है कि अवधि पहले पूर्ण हो चुकी थी, उसके कुछ समय बाद ही मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी अयोध्या नगरी में प्रवेश किए हैं। लेकिन भरत कहीं अपने प्राणों को त्याग न दें, इसलिए वे तुरंत ही हनुमान जी को भेजे, क्योंकि हनुमान जी की जो गति है वे मनोजवम मारुत तुल्य वेगम। हनुमान जी की जो गति है वे मन के समान, कि जिस प्रकार से अभी यहाँ पर बैठे हैं और यहीं बैठे बैठे मन को एक क्षण नहीं लगता है कि कहिए कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाए, ठीक उसी प्रकार से हनुमान जी की गति है। वेग उनका तो मारुत तुल्य वेगम, पवन के समान वेग है। साथ साथ में जितेंद्रियम, जितेंद्री भी है। बुद्धिमताम वरिष्ठम, और बुद्धिमानों में तो सर्वश्रेष्ठ बुद्धिमान है। वातात्मजम, वायु के पुत्र।
ଏପଟ ସେପଟ ହବ କାଲି ଆରଥର ମାମୁଁ ଘର ଗଲା ବେଳକୁ ମତେ
मनोजवम मारुत तुल्य वेगम जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठम।
ଯେତେ ପାଠ ନ ପଢିବ ପାଠ ନ ପଢିବ
वातात्मजं वा नरयूथ मुख्यम, और वानर यूथ मुख्यम,
ଯଦି ପାଠ ଭଲକି ପଢିବ
जो बंदर हैं
ପାଠ ନ ପଢିଲେ ମାମୁଁ ଘର
उन बंदरों के जो यूथ अर्थात झुंड ग्रुप हैं
ଛାଡ଼ିବି ନହେଲେ ନାହିଁ।
उनके वे मुख्य हैं। ऐसे श्री रामदूत हनुमान जी। श्री रामदूतम शरणम प्रपद्ये, ऐसे श्री रामदूत हनुमान जी की हम सभी लोग शरण ग्रहण करते हैं।
ଦେଇକି ଗୁଆ।
तो आज बहुत ही खुशी का समय है।
क्योंकि देखिए, सबसे पहली बात, भाद्रपद का महीना।
ପଦାରେ କାହିଁକି ତାକୁ ରଡ଼ିଲେ କଣ ହବ? ତାକୁ ଏମିତି
भाद्रपद का महीना ही सबसे उत्तम मास है,
ସେ ନ ପଢିବ ମାମୁଁ ଘରକୁ ବନ୍ଦ ଆଉ ମାମୁଁ ଘରକୁ ଯାଇପାରିବନି ଆଉ କହିଲା କଣ ଆଉ
क्योंकि
କାନ୍ଦି ଗଡ଼ିଲେ ବି ଜମା ଛାଡ଼ିବନି
भद्र माने होता है कल्याण, तो ये तो मास ही कल्याणमय है।
ଯଦି ଭଲ ପଢିବ ତମେ ମତେ କହିବ ମୁଁ ତ ହଁ କରିବି ସେ ମାମୁଁ ଘରକୁ।
फिर उसके बाद द्वितीया तिथि, द्वितीया तिथि अत्यंत उत्तम,
ଯଦି ସେ ଭଲ ପଢିଲା ତାହେଲେ ତମେ ବି କହିବ ନା ହଁ ପଢିଛି ଭଲ ଆଉ ତାକୁ ଛାଡ଼ ଛଡ଼ାନି ନହେଲେ ନାହିଁ।
यम के फंदों से छुटाने वाली द्वितीया तिथि होती है।
ସବୁ କଥା ଛଡ଼ା ବୁଲୁଛି ପୁଣି ଆସି କାହିଁକି ବୁଲୁଛି ଏଠି?
और उसके बाद कृष्ण पक्ष।
ମାମୁଁ ଘରକୁ କେବେଳେ ଯାଉଛି ସେ ଟିଭି ଦେଖିବାକୁ ଟିକେ ସେ ପାଠ ଦେଖୁଛି ସେଗୁଡ଼ା ବନ୍ଦ।
तो ये जो घड़ी है, राम मंदिर निर्माण की घड़ी है,
ତାପରେ ମାମୁଁ ଘରକୁ ଯିବି।
बहुत सुंदर घड़ी है। ऐसा समय इसी समय के लिए तो
କଣ କରୁଛି କଣ ସିଏ? କଣ ତମେ କହୁଛି
आज पूछिए उन व्यक्तियों से, उन कार सेवकों से,
ହ୍ୟାଲୋ
जो कि कड़ी धूप होती थी, कहीं बरसात होती थी, लेकिन राम के मंदिर को बनाने के लिए कार सेवक चलते चले जाते थे। भगवान के भक्त, राम के भक्त न सर्दी देखते थे, न गर्मी देखते थे, न बरसात देखते थे कि हमारे राम जी का मंदिर बनना चाहिए, जो कि किसी समय पहले था।
କଣ କରୁଛି କଣ ସେ ଟୋକା? ହଁ କରୁ କଣ ପେଡୁଛି ବେଳେ ବେଳେ ପେଡୁଛି ବେଶୀ ଖରାପ।
बीच में कुछ ऐसे राजा आए कि जिन्होंने मंदिर को विध्वंस कर दिया
ତାକୁ କହିଦିଅ
और उसके ऊपर मस्जिद बना दी।
ଘରକୁ ଆଉ ମାମୁଁ ଘରକୁ ଯିବନି।
अब राम के भक्त
ଯଦି ଦେଖିବ ପଢିଲା ମନ ଦେଇକି ମନ ଦେଇକି।
हर समय यही सोचते थे, दिन रात उनके अंदर यही भाव होता था कि किस समय, किस क्षण राम जी का मंदिर बनना चाहिए, राम जी अपने मंदिर में विराजमान होना चाहिए।
यदि इसके केस की बात करें तो पूरे विश्व में इतना लंबा केस कोई भी नहीं चला कि जितना लंबा केस राम मंदिर का चला, लगभग 500 वर्षों तक, लगभग 500 वर्ष तक ये राम मंदिर का केस चलता रहा।
କେତେ କେତେ ତାରିଖ ତାର
राम जी का,
ଛଅ ସାତ ଆଠ
लेकिन जो भी होता है सब राम जी की इच्छा से ही होता है। राम जी की कृपा से ही। अब जो समय कल का है, ये कल बहुत ही सुंदर दिन, बुधवार।
ନଉଥିଲେ ଛଅଶହ।
बुध माने तो वैसे ही ज्ञान होता है और साथ साथ में इसको पंडितवार भी बोलते, पंडित माने भी ज्ञान, बुद्धिमान। तो जो कल का दिन है पांच अगस्त, ये पांच अगस्त बहुत ही सुंदर और बहुत अच्छा और बहुत शुभ मुहूर्त, जिस घड़ी का इंतजार वर्षों वर्षों से चल रहा था, यहां तक है कि पीढ़ियां बदल गईं इंतजार करते करते, आज वही समय पांच अगस्त के दिन आ चुका है। इसलिए
ନେଇକି ମୋ ପାଖରେ ଦି ଆଡୁ ସାଇକେଲ ସେ ରଖୁଛି ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛି।
इस सुंदर समय में हम सभी को
ସାଇକେଲ
राम जी का गुणगान करना चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार से अयोध्या में राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भये गए सब शोका।
ତାକୁ ପଚାରିବ
यहां तक है कि राम जी के राज्याभिषेक, राम जी के राजा बनते ही बैठे त्रैलोका, तीनों लोक में हर्षित भय, प्रसन्नता उत्पन्न हुई और संपूर्ण गए सब शोका, सारे शोक चले गए। ठीक इसी प्रकार से राम जी का मंदिर बनते ही राम जी मंदिर में विराजमान होते ही तीनों लोक एकदम खुशी हो जाएँगे, प्रसन्नता छा जाएगी और यहाँ तक है कि सब प्रसन्न हो जाएँगे। राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भये गए सब शोका। यहाँ तक है कि कुछ ही दिनों के अंदर, कुछ ही महीनों के अंदर, जो कि विश्वव्यापी ये कोरोना महामारी है, हो सकता है कि ये महामारी भी नष्ट हो जाए, क्योंकि राम जी में अपूर्व शक्ति है, अलौकिक शक्ति है। राम जी के मंदिर में अलौकिक शक्ति है, क्योंकि जब सभी की भावनाएँ सद्भावना में परिणित होती हैं तो जितनी भी नकारात्मक शक्ति है, नकारात्मक ऊर्जा है, ये नकारात्मक वायरस है, ये इसको नष्ट नहीं करना पड़ता है और स्वतः नष्ट हो जाता है। तो इस प्रकार से हमको ऐसा लगता है कि अब बहुत जल्दी ही सब, सबके अंदर प्रसन्नता, सबके अंदर खुशहाली, यहाँ तक है रोग, बीमारी, दरिद्रता आदि सभी जो सडो सदामय कहे गए हैं, छह रोग कहे गए हैं, उन सभी रोगों से एकदम मुक्त हो जाएँगे। इसलिए कल का जो दिन है ये बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छा और सभी के लिए, केवल अयोध्या वालों के लिए नहीं, संपूर्ण भारत के लिए ही नहीं, ये जो कल का दिन है संपूर्ण विश्व के लिए बहुत ही अच्छा और ये बहुत ऐतिहासिक दिन है। आइए हम लोग दो बार राम नाम कीर्तन करते हैं और राम नाम कीर्तन के बाद यहीं पर विश्राम देते हैं, वाणी को विश्राम देते हैं और वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक शेयर करें। राम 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 राजा राम राम राम, राम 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 राजा राम राम राम, राम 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 राजा राम राम राम।
ପାଠ ପଢା ମୁଁ ପଚାରିବିନି।
राम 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 राजा राम राम राम। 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 बोले मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र भगवान की जय। जय श्री राम।
ଆଉ ମୁଁ।